हाई स्टूडिंस मैं सुन्या विद्यागूर से स्टार्ट करेंगे सेंटेंस एर्रस के ऊपर एक सेशन वीडियो अच्छा लगेगा लाइक करीगा शेर करिए सब्सक्राइब हमारे चानल को जरूर कर लीजेगा सब्सक्राइब करने पर नोटिफिकेशन आते रहेंगे उन आप से हेल्प जो मैं कर रही हूं काम आपके आएगी एक्जाम के अंदर चाहे आप कोई भी इक्जाम लिखने वाले हूं इंगलिश का से जो भी सेक्शन होता है वो कॉमन ही रहता है तो काफी सारे क्वेस्टन आपको सिमिलर मिलेंगे मैं लैंग्वेज नहीं किया रही पाउख सेंटेंस पढ़ने पर यह बता चलेगा कि decoration है decoration का comparison हो रहा है किसी और के घर से प्रबलन तो यही आगए कि decoration का comparison किसी के घर से नहीं करना था इसी लिए sentence हमारा क्या है पहले मैं आपको पढ़के बताती हूँ कि कैसे आप गलती समझ बाएंगे प्लीज सुनिये इसे लिखियेगा मत यह answer नहीं है The decoration in your house is quite similar to his house नहीं मेरा मतलब यह है कि The decoration in your house is quite similar to the decoration in his house यह मेरा meaning है कि decoration को decoration से compare किया जाए लेकिन आपने अगर error निकालना है तो आप इतनी लंबी बात नहीं लिख सकते है आपको minimum modification के साथ error निकालना होता है तो error निकालेंगे minimum modification के साथ इसको correct करके अगर बात करूँ तो correction क्या है correction भी आपको सीखना चाहिए तो correction यह है The decoration in your house is quite similar to that in his house Similar to that in his house वो that लगाने से in तो यहाँ गा इसलिए वहाँ पर भी मैंने इन लगाया है that लगाने से वो decoration का comparison इसके घर की decoration का comparison इसके घर की decoration से करने लग जाएगा जैसे ही आप वहाँ that लगाएंगे error C part पे हैं mark कर लीजेगा बस that in his house आजाएगा यहाँ पर next question next question the poet has described about the spring season in his new book अब जड़ा लिखना स्टार्ट करिए points बनाना स्टार्ट करिए क्योंकि grammatical rule है आपको पता होना चाहिए और यह बहुत basic वाले है describe के बाद about नहीं आता है इसी रिए error B part में है अब about नहीं आता से मैं यह कहना चाह रही हूँ कि जब पहला word describe हो दूसरा word यह ऐसा बता रही हूँ कि अगर यह words हो तो emphasize हो तीसरा word stress आ जाए highlight आ जाए या फिर discuss आ जाए 5 words बोले हैं मैंने describe, discuss describe यह लिखा हुआ है discuss, emphasize, stress और highlight जैसे जब words आते हैं तो इनके बाद में preposition का प्लीज याद रखिएगा जब इनके बाद preposition आपको लगावा मिलेगा error उस पार्ट में होगा जैसे कि यहाँ पर describe के बाद मैंने about लगाया है describe के बाद मैंने about लगाया है error भी पार्ट में about हटाना है आपको next question the doctor says that the patient will recover in few days आपको समझ में आना चाहिए यह error भी बहुत low level का error माना जाता है जब हम few और few बढ़ते हैं few और few बढ़ते हैं आपको यह समझ आना चाहिए कि few negative meaning देने वाला word है लिखिए few लिखिए a few और दोरों का meaning लिखिए few होता है negligible few होता है negative meaning देने वाला मतलब ना के बराबर few का मतलब क्या है ना के बराबर क्या हम यहाँ पर यह कहना चाहरा है कि डॉक्टर ने पेशिंट को क्या गाए कि वो recover करेगा कुछ दिनों में या ना के बराबर दिनों में मेरा कहने का मतलब आपर negative वाला meaning नहीं आ रहा है वो यहाँ पर यह कहना चाहरा है कि will recover in a few days होगा क्योंकि few का मतलब negative होता है few का मतलब ना के बराबर होता है और यहाँ पर हमें कुछ दिन बताना है तभी तो डॉक्टर ने कहा कि आप कुछ दिन में क्या हो जाएंगे recover कर लेंगे तो recover कर लेंगे इसलिए in few days नहीं in a few days आएगा error किस पार्ट में है c पार्ट में है तो few क्या था ना की बराबर a few क्या है थोड़ा कुछ the artist plainly a better critic the artist plainly a better critic than an actor disapproved of his performance in the film यहाँ पर पहले देखिए कह रहा है artist disapproved कर रहा है artist क्या कर रहा है disapproved कर रहा है अपनी performance को film में इसका मतलब जो artist है वो जादा बढ़िया critic है than an actor अपनी performance को क्या कर रहा है disapproved कर रहा है इसका मतलब बढ़िया critic है जादा अच्छा critic है actor होने से जादा अच्छा critic है पहले ये समझे ऐसे questions आते हैं ऐसे questions बच्चों को भी आते हैं कि जब मैं class में पढ़ा दूँ the poet and dramatist the poet and dramatist बच्चे जल्दी समझ आते हैं कहते हैं माम आप यहाँ पर कहना चारे हूँ कि singular है ये subject singular है ये क्योंकि जो poet और dramatist है वो singular है अगर आप लोगों को समझ नहीं आया तो मैं समझाओं वो क्या कह रहें कहरे है माम अगर आपने the poet और the dramatist बोला होता तो वो दो लोग होते वहाँ पर उनको plural मान लेते क्योंकि the एक बार आया है क्योंकि article एक बार आया है the poet और dramatist बोला है माम ने इसी लिए वो singular subject की तरह काम करेगा article एक है इसका मतलब जो poet है वही dramatist है जो dramatist है वही poet है article एक person यहाँ पर भी same चीज़ अपलाए होने वाली है यही concept आपको बढ़ा रही हूं समझे मैंने का the director and producer the director and producer एक ही इनसान है जो director है वो ही producer है लेकिन अगर बोलती the director and the producer तो वो दो लोग हो जाते the chairman and CEO एक ही इनसान है जो chairman है वही CEO है लेकिन the chairman and the CEO दो अलग अलग लोग है क्योंकि article दो हो गए यहां पर अगर आप समझ भाएँ तो artist ही है आगे लिखा है artist ही है जो critic है जो actor है वो ही critic है वही actor है इसका मतलब इसके दो ranks को इसके दो ranks को हम compare कर रहे हैं तो compare कर रहे हैं एक ही इंसान के बारे में बात कर रहें सब्सक्राइब जो आर्टिस्त है वो अक्टर भी है लेकिन वो जादा अच्छा जऄ है बाजा इसके अक्टर के तभी तो अपनी पर्फोर्मेंस ख्या कर रहा है disapprove कर रहा है, error के इस part में है, error B part में है वैसे आपको पढ़ते ही पता लग जाना चाहिए था कि एक person है जो बात जो reference में आपको बता रही थी बिल्कुल यही वाला reference में आपको बता रही थी जिसके अंदर मैंने बोला कि artist, critic और actor दोनों है article एक के आगे लगना चाहिए, इसलिए critic के आगे लगा दिया है actor के आगे से अटा दिया है क्योंकि यह person एक ही है कौन person? Artist Instead of being helpful, he was being a hindrance Instead of being helpful, he was being a hindrance अगर आपको आपने पढ़ा है, लिखावा पढ़ा होगा यहाँ पर यह singular countable noun की तरह काम कर रहा है जैसे मैं बोलू, he was an impediment he was acting as an impediment an impediment, हमने का an obstacle यहाँ पर हम कहना यह चाह रहे है कि obstacle की तरह, an obstacle an obstacle in my way, an obstacle, an impediment रुकावट की बात हो रही है singular countable noun की तरह यहाँ काम कर रहा है इसलिए महाँ पर a hindrance आएगा instead of being helpful, he was being a hindrance याद रखिये, singular countable noun error C part में है hindrance के पहले article लगाना जरूरी था जैसे मैं यह नहीं कह सकती हूँ सिरफ impediment, an impediment बोल रही हूँ an obstacle बोल रही हूँ बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर क्या बोलोंगी a hindrance बोलोंगी due to me being a newcomer I was unable to get a good house newcomer है कोई बात कर रहा है नए house के बारे में नए house लेने के बारे में अब हम grammar के ऊपर फटावट से जंग करते हैं देखिये, grammatical reason grammatical reason यहाँ बर काफी सारे students मुझे लिखने है माम हम आये लिख देते हैं हम कुछ भी मतलब change करेंगे और कुछ बोलेंगे माम मी तो बिल्कुल अच्छा ही लग रहा है प्लीज सुनिये यह रूल क्या है यह रूल यह है कि एक gerund है यह क्या है अगर आपको gerund नहीं बता है मैंने प्रीवेस वीडियो में काफी डीटेल में gerund को पढ़ा है आपको सिर्फ इतना बचा दूँ कि जब वर्ब की first form आती है और उसके अंदर ing लग जाए तो वो gerund बन जाता है gerund noun की तरह काम करता है gerund noun की तरह काम करता है अगर आपको लगे कि यह तो verb भी हो सकता है देखिए अगर हम verb पेचानने लगेंगे मैं आपको बता चुकी हूँ कि मैंने प्रीवेस वीडियो में इनको बहुत डीटेल में पढ़ाया हुआ है मैं आपको सिर्फ शॉट में यह बता रही हूँ अभी कि gerund verb की first form और ing होता है जो sentence में verb की तरह काम ना करके noun की तरह काम करता है जब किसी sentence के अंदर gerund डाल जाता है तो उससे पहले possessive case आता है अगर आपको possessive case नहीं आता है तो सुनिए जब हम मोलते है I, my, me I, my, me possessive का मतलब होता है कोई चीज किसी के possession में होना कोई चीज किसी के अधिकार में होना जैसे मैंने कहा my book, his car, her notebook, their classroom तो यहाँ पर possession वाली feeling समझिए कि my, are, his, her, your, their their कौन सा? T, H, E, I, R वाला तो यह सारे के सारे possessive cases है जब आप कोई gerund देखें उससे पहले आपको कोई possessive case लगाना होगा अगर मैं यहाँ पर he या him लगाती अगर मैं यहाँ पर he या him लगाती आना क्या चाहिए था? His अगर मैं यहाँ पर लगाती She तो यहाँ पर आना चाहिए था? Her क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि gerund से पहले क्या आता है? Possessive case तो possessive case अगर आप एक बार नजर मार पाएं कहीं पर तो देखेगा जरूर Possessive जो possession दिखाएं वैसे मैंने आपको बता दिया My Are Your His Her Their Due to My Being A Newcomer क्योंकि Being क्या है यहाँ पर Gerund है और gerund से पहले Possessive case लगाते है Next question By the time she had finished her work I had nearly given up all hope of reaching home in time यहाँ पर बात क्या चल रही है? दिखिए बात यह चल रही है यहाँ पर कि मैंने finish कर दिया यहाँ पर बात यह चल रही है दो चीजों को पार्लेली दिखा रहा है एक कह रहा है कि वो जब तक काम finish करेगी जब तक वो finish काम करती तब तक मैंने क्या कर दिया था? तब तक मैंने give up कर दिया था Give up करने वाली बात और काम finish करने वाली दो बाते हो रही है आपको judge करना था आपको देखना था कि कौनसा काम past में पहला action है और कौनसा दूश्रा action है Past में जब दो actions होते हैं, जब उनको आप classify कर पाते हो पहले और दूसरे की तरह कि एक पहला काम है और एक दूसरा काम है, तो पहला action जब होता है तो उसके साथ आप लगाते हो हाइड प्लस थर्ड फॉर्म और दूसरे एक्शन के साथ आप लगाते हो सेकेंड फॉर्म देखिए मैं क्लास में भी ऐसी इस्तमाल नहीं करना चाहती कि मैं बोल दूँ पास्ट है या फिर सिंपल पास्ट है बच्चों को समझ नहीं आता मैं इसी लिए आपको बहुत इजी अगर बास में दो आक्शन होते हैं पहला काम उत्तम करती थी मैंने क्या कर दिया था गिवाप कर दिया था पहले मैंने गिवाप किया इसी लिए मेरा गिवाप करना पहले है इसलिए had plus third form given had given up had given up यहां पर आएगा यह ठीक है लेकिन second action के साथ second form आती है second action के साथ क्या आती है second form आती है यह आपको याद रखना होगा कि second action के साथ second form आती है मैं आपको example के साथ समझाऊंगी अब इदर देखिए by the time she had finished her work नहीं by the time she finished her work she finished her work by the time she finished her work I had nearly given up all hope of reaching home in time तो दो action दे पहला action had plus third form लेता है second action second form लेता है हमने क्या बताया था हमने का जब तक वो काम कतम कटी उससे पहले ही मैंने क्या कर दिया था give up कर दिया था इस sentence में problem यह होती है बच्चे यह नहीं समझ बात है कि पहले action कौन सा है पहला action वो था जिसमें give up किया पहले give up किया और दूसरा action क्या था काम खतम करने वाला तो काम खतम बाद में हुआ है give up पहले किया है इसलिए पहले वाले action के साथ head plus third form और second action के साथ second form एक common सा example लेते हैं जल्दी से patient के बारे में और doctor के बारे में बात होती हुई पहले पहले दिये गए होंगे का यह जाता है कि डॉक्टर पहुंचा patient को देखने तब तक patient मर गया था बात यह चल रही थी कि patient पहले मर गया था और doctor बात में पहुंचे थे इसलिए the patient had died होता है when the doctor reached यहाँ पर मैंने क्या कहा है the patient had died क्यों had died बोला क्योंकि patient का मरना पहला action था had died the patient had died doctor reached afterwards the doctor reached when the doctor reached reached जो था वो second form था second action था इसलिए second form लगाया था common example है दो action थे पास्ट के अंदर पहला action had plus third form लेता है और second action second form लेता है मैंने जल्दी से बता देती हूं मैंने क्या पढ़ाया है अभी तक आपको कि decoration का comparison in your house is quite similar to the decoration in his house इसको शौट में करके बिल्कुल करके बिल्कुल छोटा करके हमने क्या बनाया था similar to that in his house error c part में बताया था decoration का comparison decoration से किया था describe के बाद preposition रहा था इसलिए about me आएगा error b part में था next question में मैंने आंको बताया था कि a few days होगा क्योंकि कुछ दिन में recover होने की ठीक होने की बात कही है और कुछ दिन a few होता है few नहीं होता क्योंकि few का मतलब तो होता है कोई दिन है ही नहीं artist एक ही इंसान है उसके बारे में बात हो रही है कि वह क्रिटिक भी और आक्टर भी है यहां पर मैं आपको यह बताना चारी थी कि जब चीज़ां एक साथ लिखी होती है तो आप लोग पैचान लेते हैं थोड़ा distance पे लिखा हुआ था इसलिए पैचानने में दिक्कत होती है शायद हो सकता है आपको यह आता भी हो पहले से a better critic than an actor नहीं होगा a better critic than actor होगा and नहीं आएगा क्योंकि critic और actor एक ही इंसान है इसलिए article एक ही आएगा instead of being helpful he was being a hindrance he was being an obstacle वहाँ पर मीविंग वही आ रहा है इसलिए महां पर a लगा है error c part में है gerund noun की तरह गाम करता है gerund verb की first form में ing होता है gerund के पहले possessive case आता है इसलिए due to my being a newcomer आएगा महां पर error a part में है next question by the time she finished her work I had nearly given up all hope of all hope of reaching home in time दो actions हुए थे जब पास भी दो action होते है पहला action head plus third form लेता है और second action second form लेता है इसके लिए आपको पता लगाना पड़ेगा समझना पड़ेगा कि कौन सा action पहला है और कौन सा action दूसरा है और वो sentence पढ़के उसी time पता लगाया जा सकता है आप अप कर रहे है थांक्यू